Maharashtra लिए चल रहा हूं। बात तो Maharashtra के चुनावी रण की करेंगे, लेकिन उसके बीच सबसे ज्यादा हेलीकॉप्टर चर्चा में है, क्योंकि उद्धव ठाकरे का सबसे पहले हेलीकॉप्टर चेक किया गया था, चेकिंग हुई थी, और उसके बाद से एक के बाद एक तमाम नेताओं के हेलीकॉप्टर अब चेक हो रहे हैं। शिंदे ने भी हेलीकॉप्टर चेक करने का अपना वीडियो जारी किया था, उसके बाद आज अमित शाह का हेलीकॉप्टर भी चेक हुआ है। तो हेलीकॉप्टर के बहाने जो है अलग सियासी राजनीति हमें देखने को Maharashtra में मिल रही है, लेकिन इन सब के साथ बटेंगे तो कटेंगे पर महायुति के अंदर टकराव की स्थिति भी देखने को मिल रही है। हेलीकॉप्टर तो सबके एक जैसे हो गए हैं कि हाँ तुम्हारी भी चेकिंग हो जाएगी, मेरी भी चेकिंग हो जाएगी, लेकिन बटेंगे तो कटेंगे पे अजीत पवार वर्सेस जो महायुति के डिप्टी सी एम है देवेंद्र फडणवीस, इनके बीच एक टकराव की स्थिति आ गई है। अभी हाल ही में उन्होंने ए एन आई को एक इंटरव्यू दिया, उस इंटरव्यू में दोनों के जो मत हैं बटेंगे तो कटेंगे वाले सियासी नारे पर बहुत अलग अलग नजर आए हैं। बयान सुनवाते हैं आपको, फिर लेकर चलेंगे राकेश चौधरी के पास।
जहां तक अजीत दादा का सवाल है, मुझे लगता है कि दशकों अजीत दादा ऐसे विचारों में रहे हैं कि जिन विचारों में सेक्युलरिज्म नाम का एक इस प्रकार का विचार है जो मैं ऐसा मानता हूं कि हिंदू विरोधी है। Secularism, there is no real secularism amongst those who call themselves secularist. Hindutva का विरोध करना सेक्युलरिज्म उनके लिए, ऐसे लोगों के साथ रहे। इसलिए जनता का मिजाज और नेशनलिस्ट मिजाज ये समझने में थोड़ा समय उनको लगेगा। बटेंगे तो कटेंगे, इसका अर्थ समाज को एकत्रित रखना है और मुझे लगता है इसमें कोई गलत बात नहीं।
एक स्टेट के चीफ मिनिस्टर आते हैं और वो बोल देते हैं बटेंगे कटेंगे, तुरंत हमने बताया कि ये कि उत्तर प्रदेश नहीं है, नॉर्थ में ये चलता होगा। हमारे Maharashtra में शिव शाहू फुले अम्बेडकर की विचारधाराओं से Maharashtra चलता है। मैंने हमेशा देखा है, जब से मैं politics में आया हूँ या उससे पहले एक स्टूडेंट के नाते मैं जब सोचता था तो भी मैंने देखा है, उसके बजाय वो दूसरा कोई सोच ही नहीं सकता।
अजीत पवार के घड़ी की सुई बीजेपी के लिए कहीं कांटा ना बन जाए, बयानबाजी में तो यही समझ में आ रहा है। लेकर चलते हैं आपको, हमारे सहयोगी राकेश चौधरी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं राजधानी दिल्ली से। राकेश, Maharashtra में महायुति के अंदर एक टकराव की स्थिति नजर आ रही है अब, क्योंकि चुनाव की तारीख नजदीक है, बीस तारीख को चुनाव होना है, लेकिन उससे पहले कह रहे हैं कि कोई यू पी के सी एम आ जाएंगे, बोल देंगे बटेंगे तो कटेंगे, Maharashtra थोड़ी उनके बयानों पर चलने वाला है।
बिल्कुल भारत, देखिए योगी आदित्यनाथ के एक बयान बटेंगे तो कटेंगे से अभी महाराष्ट्र की राजनीति का चक्र पूरा घूम रहा है। महाराष्ट्र की सियासत अभी बस इन्हीं बयानों के चलते चल रहा है। अब देखिए देवेंद्र फडणवीस ने अब अजीत पवार पर सीधा सीधा निशाना साधा, या ये कहिए कि दो टूक और करारा जवाब दिया है कि आप जिस विचारधारा से पिछले छह दशक पांच दशक से राजनीति कर रहे थे उस विचारधारा से निकलने में आपको समय लगेगा और साथ ही साथ जो योगी आदित्यनाथ के बयान को समझने में भी आपको कुछ वक्त लग सकता है। आपने सेकुलर होने का जो दावा किया है, सेकुलर तो आप कहते हैं लेकिन वो सेकुलर आप दिखते नहीं है। एक तो ये बात हो गई, लेकिन इससे दो कदम और आगे भारत जो है महाराष्ट्र की राजनीति अभी बढ़ गई है। एक तरफ भगवा और एक तरफ फतवा की राजनीति भी अब शुरू हो गई है।
हम्म
एक तरफ जो है बीजेपी पहले से ही हिंदू वोट बैंक को जो है अपने पाले में करने के लिए और महाविकास आघाड़ी को टक्कर देने के लिए हिंदुत्व का हथियार इस्तेमाल कर रही है, दूसरी ओर एम वी ए भी।
हम्म ये टकराव की स्थिति तो है राकेश, ये टकराव की स्थिति तो बड़ी स्पष्ट है, लेकिन इन सब के बीच भगवा और योगी आदित्यनाथ के बीच हेलीकॉप्टर बहुत प्रासंगिक हो गया महाराष्ट्र में। रोक रहा हूं आपको, तीन तस्वीरें जरा पहले दर्शकों को दिखा देते हैं हम कि किस तरीके से हेलीकॉप्टर के सहारे महाराष्ट्र में नया सियासी पारा और सियासी बहस शुरू हो गया है। देख लीजिए, उद्धव ठाकरे की हेलीकॉप्टर से चेकिंग की शुरुआत हुई थी, फिर शिंदे का भी हेलीकॉप्टर चेक किया गया, मुख्यमंत्री है महाराष्ट्र के, अब गृह मंत्री अमित शाह का भी हेलीकॉप्टर चेक हुआ है। यानी कि संदेश साफ है, हम तुम दोनों एक समान है राजनीति में। सवाल जवाब और कटाक्ष जो चल रहे थे उन पर एक पूर्ण विराम लगाने की कोशिश हुई है। राकेश के पास चलते हैं, ज्यादा बेहतर समझा पाएंगे तस्वीरों को। राकेश, हेलीकॉप्टर के सहारे भी सियासी उड़ान भरने की कोशिश है महाराष्ट्र में। उद्धव ठाकरे हमलावर थे, लेकिन अब तो गृहमंत्री का भी हेलीकॉप्टर चेक हो गया।
जी बिल्कुल भारत, देखिए एक बार सियासी हेलीकॉप्टर जो है उड़ान भर चुका है और महाराष्ट्र से लेकर झारखंड तक की राजनीति में इन दिनों हेलीकॉप्टर हावी हो गया है। पहले उद्धव ठाकरे की हेलीकॉप्टर को एक ही दिन में दो बार तलाश किया गया था, इसके बाद जो है एकनाथ शिंदे के हेलीकॉप्टर की भी तलाशी ली गई थी। अब जब कांग्रेस और उद्धव ठाकरे लगातार आरोप लगा रहे थे कि बीजेपी कांग्रेस और शिवसेना यू बी टी के नेताओं को प्रचार करने से रोक रही है, तो अब देखिए कि बीजेपी के नेता का भी हेलीकॉप्टर चेक हो जा रहा है। तो हेलीकॉप्टर के जरिए सियासी उड़ान भरने की जो ये कोशिश है, एक तरफ बटेंगे कटेंगे, दूसरी तरफ हेलीकॉप्टर से जो ये मात देने की कोशिश है झारखंड से लेकर महाराष्ट्र तक की राजनीति में देखने को मिल रही है।
हम्म
लेकिन इस बीच एक और बयान ने महाराष्ट्र की राजनीति को बहुत ज्यादा ही गर्म कर दिया है, वो है भगवा बनाम फतवा। एम वी ए लगातार उलेमा जैसे बोर्डों से समर्थन लेकर इस बार महाराष्ट्र की राजनीति को चमकाने की कोशिश कर रही है, उनकी सभी शर्तों को मानने की कोशिश में जुटी हुई है।
हम्म
अब देखना यह होगा कि महाराष्ट्र से लेकर झारखंड तक के चुनाव में इस बार का जो ये खेल है, सियासी खेल किस दिशा में बढ़ती है।
हम्म
भारत।
निश्चित तौर पर निश्चित तौर पर देखना होगा कि किस तरीके से बयानबाजी जो है वो सियासी मुनाफा या सियासी घाटा देकर जाता है महायुति को महायुति को और हेलीकॉप्टर के सहारे जो सियासी उड़ान भरने की कोशिश है ये कहां तक पहुंचती है, ये देखना भी लाजमी होगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया राकेश तमाम जानकारियों के लिए।